हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर the genuine information. और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है 3 अगस्त 2021 और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक मोनोपोली वाला कंपनी IRCTC के ऊपर, जिसकी तरफ से आज की डेट पे एक बहुत बड़ा न्यूज़ सामने आ चुका है। कुछ दिन पहले ही स्टॉक स्प्लिट का न्यूज़ आया था, आज की डेट पे प्राइवेट ट्रेन ऑपरेशन का भी एक न्यूज़ आया है। चलिए इस वीडियो में हम ये न्यूज़ को अच्छे से कवर करते हैं, न्यूज़ क्या है, उसके बाद ये स्टॉक के ऊपर आपका क्या आगे का रणनीति हो सकता है उसके ऊपर भी पूरा डिस्कशन करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों आपके पास अगर ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो एंजल ब्रोकिंग जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है और अकाउंट ओपनिंग फीस बिल्कुल ही जीरो है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक और आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों आज है 3 अगस्त 2021, लास्ट ट्रेडिंग वीक पे फ्राइडे के दिन आफ्टर मार्केट, मतलब मार्केट क्लोज हो जाने के बाद IRCTC की जो मैनेजमेंट है स्टॉक स्प्लिट का अनाउंस किया था और जिसका इफेक्ट हमें कल की डेट पे मतलब मंडे के दिन ऑलमोस्ट 7% के आसपास हमें IRCTC का share price जंप देखने को मिला। आज की डेट में कोई खास इसके अंदर हमें करेक्शन देखने को नहीं मिला, ऑलमोस्ट कल का जो प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस था उसके आसपास ही आज क्लोजिंग दिया। बट उसके साथ साथ दोस्तों आज की डेट पे एक बहुत बड़ा न्यूज़ आ चुका है। मुझे लगता है कि ये न्यूज़ अगर मतलब कंफर्म हो गया तो ये स्टॉक स्प्लिट का न्यूज़ कुछ भी नहीं है दोस्तों, मतलब ये रॉकेट हो जाएगा श्योर शॉट, एकदम श्योर, मतलब रॉक ये शेयर आराम से 10, 15, 50% भी आराम से भाग जाएगा। चलिए सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ के ऊपर लेकर चलता हूँ, उसके बाद हम इसके ऊपर पूरा टेक्निकल डिस्कशन करेंगे क्या लेवल सपोर्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये न्यूज़ आप देख सकते हो बेसिकली आज की डेट पे है 3 अगस्त 2021, थोड़ा कल लेट नाइट पे ये न्यूज़ पब्लिश हुआ था। तो न्यूज़ का हेडलाइन दोस्तों आपके सामने है, IRCTC and भेल को तो आपने पता ही होगा, मार्केट में ऑलरेडी लिस्टेड है, दोनों ही PSU company है, भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड और IRCTC railways का, in talk for a partnership to run private trains. दोस्तों आपको याद होगा कि प्राइवेट ट्रेन ऑपरेशन को लेके बहुत दिन, लगभग एक साल होने जा रहा है कि ये बिडिंग चल रहा है और बिडिंग का दोस्तों अभी फाइनल राउंड आ चुका है। फर्स्ट राउंड में लैटसन एंड टुब्रो जैसे बड़े बड़े कंपनी था, बिड कर रहा था, IRCTC भी था, बट फाइनल राउंड में दोस्तों अभी सिर्फ एक बड़ा कंपटीटर बचा है, मतलब एक बड़ा ही यहाँ पे जो कंपनी बचा है वो है IRCTC। उसके साथ साथ भेल के साथ भी एक पार्टनरशिप का बात चल रहा है। चलिए क्या न्यूज़ है हम डिटेल में नीचे पढ़ते हैं। तो देखिए न्यूज़ आपके Indian Railway Catering and Tourism Corporation यानी IRCTC and Bharat Heavy Electrical Limited भेल, दोनों ही गवर्नमेंट होल्डिंग कंपनी है, PSU stock है, are in talk for a partnership to run private train. यहाँ पे जो प्राइवेट ट्रेन रन करने का यहाँ पे एक बातचीत चल रहा है दोनों ही कंपनी के बीच। अब देखिए यहाँ पे वेल का क्या फंक्शन होगा वो भी यहाँ पे क्लियर कट मेंशन किया है। देखिए According to official in the know, the two public sector undertaking, क्योंकि दोनों ही गवर्नमेंट होल्डिंग कंपनी है, are planning to form a special purpose vehicles मतलब SPV to run passenger trains on routes for which IRCTC has put in bid. BHEL will be putting in the money required. दोस्तों यहाँ पे भेल क्या करेगा कि IRCTC जब प्राइवेट ट्रेन को ऑपरेशन करेगा तो उसको लेके जो फाइनेंशियल सपोर्ट वो भेल करेगा। और उसके साथ साथ देखिए, while IRCTC is going to focus on operational requirement, तो और IRCTC यहाँ पे जो ऑपरेट करेगा प्राइवेट ट्रेन को, क्योंकि IRCTC के पास दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा एक्सपीरियंस भी है, क्योंकि अभी ऑलरेडी करंट सिचुएशन के ऊपर बेस करके IRCTC already 4-5 तेजस एक्सप्रेस जैसे बड़े बड़े प्राइवेट ट्रेन को ऑपरेट भी कर रहा है और सक्सेसफुली ऑपरेट कर रहा है। तो जिस कारण IRCTC को यहाँ पे ऑपरेशन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और उसके साथ साथ जो भेल है मतलब भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, वो फाइनेंशियली सपोर्ट करेगा IRCTC को। इसमें सबसे ज़्यादा फायदा होगा दोस्तों IRCTC को, क्योंकि जो मेन ऑपरेशन का काम है जहाँ से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आएगा वो IRCTC यहाँ पे ऑपरेट कर रहा है और भेल यहाँ पे पीछे से फाइनेंशियली सपोर्ट करेगा। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, IRCTC business model has not been capital expenditure, मतलब IRCTC का जो बिजनेस मॉडल है वो मतलब जो फाइनेंशियली जो यहाँ पे मैनेजमेंट करने का वो जो एक्सपेंडिचर के ऊपर नहीं है फोकस्ड, it has bell. तो बेसिकली यहाँ पे IRCTC को दोस्तों प्राइवेट ट्रेन ऑपरेशन मिलने का चांस बहुत ज़्यादा है, मतलब बहुत ज़्यादा आप बोल सकते हो, क्योंकि पहले एकदम बिडिंग के स्टार्टिंग में लार्सन एंड टुब्रो जैसे बड़े बड़े कंपनीज था, बट अभी फाइनल राउंड बिडिंग में दोस्तों सिर्फ और सिर्फ IRCTC बचा है बड़े कंपनी, और छोटे एक दो कंपनी है, बट बड़े कंपनी में से IRCTC। तो बेसिकली ये न्यूज़ दोस्तों काफ़ी पॉजिटिव है, क्योंकि IRCTC और भेल मिलकर पूरा का पूरा प्लानिंग बना के रखा है। तो बेसिकली ये एक बार कंफर्मेशन का एक नोटिस आ गया दोस्तों, IRCTC की शेयर को पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों मैक्सिमम चांस है IRCTC को ये प्राइवेट ट्रेन ऑपरेशन का मतलब मिलने का, ये जो बिडिंग का। तो ये न्यूज़ तो हमने देख लिया। अब हम बात करेंगे IRCTC की शेयर के अंदर आपका क्या रणनीति हो सकता है। दोस्तों अब जो पॉइंट मैं आपको बोलूँगा ध्यान से सुनना और ऑब्जर्व करना हर एक पॉइंट को। बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, अच्छे से समझ आया, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ शेयर करने में। तो आज की डेट पे ऑलमोस्ट यहाँ पे जो कल प्रीवियस डे क्लोजिंग था उसके आसपास ही क्लोजिंग दिया, तो करीबन इसका RSI index 73 के आसपास निकल के आ रहा है, यानी 70 के ऊपर अगर कोई स्टॉक का RSI चले जाता है उसे हम ओवरबॉट जोन कहा जाता है। तो ये हल्का फुल्का ओवरबॉट जोन पे ट्रेड कर रहा है आज 2 दिन से। अब देखिए शेयर का अगर हम प्रीवियस हाई की बात करें तो कहाँ पे था, ये जो 2400 का लेवल है उसके ऊपर, ये 2400 का लेवल देखिए यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा रेजिस्टेंस फेस किया था 2-3 बार। देखिए यहाँ पे जो 3 कैंडल दिख रहा है 2400 के लेवल पे, यहाँ पे सॉलिड रेजिस्टेंस फेस किया। तो उसके बाद उसके बाद क्या हुआ, शेयर में करेक्शन हुआ, शेयर कहाँ तक आया, 2250 तक। फिर यहाँ पे तो गैप अप ओपनिंग हमें देखने को मिला कल, मतलब मंडे से, क्योंकि ये स्टॉक स्प्लिट का न्यूज़ भी बाहर आया था फ्राइडे मार्केट बंद हो जाने के बाद, तो उसका इफेक्ट हमें कल मंडे के दिन देखने को मिला। यानी सबसे पहला जो सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वह है 2400 का लेवल। उसके पीछे रीज़न क्या मैंने आपको बता दिया, क्योंकि उसके जो प्रीवियस हाई था वो था 2400 का लेवल, बार बार वहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा था IRCTC, जो कि आज की डेट में वो एक बार ब्रेकआउट होने के बाद एक सक्सेसफुली वहाँ पे क्लोजिंग देने के बाद वो जो 2400 का लेवल है वो एक सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है IRCTC की शेयर के लिए। तो बेसिकली आप अगर, मैं बोलूँगा यहाँ पे आपका अगर लॉन्ग टर्म का टारगेट है, लॉन्ग टर्म का विजन है, तो 2400 के ऊपर कोई भी प्राइस मिले, चाहे 2410, 15, 20, 30 आसपास, धीरे धीरे बाई ऑन डिप स्ट्रेटजी से शेयर को पिक करते रहना। जो इस चैनल की रेगुलर व्यूअर्स या पुराने व्यूअर्स हैं उनको अच्छे से मालूम है कि IRCTC का share price जब सेकेंड वेव के टाइम पे 1600 के आसपास पहुंच गया था, उस टाइम से मैं जो स्ट्रेटजी आपको बताया था, याद होगा आपको, हर 100 पॉइंट की गैप में एक एक करके शेयर उठाइए। जो लोग उस स्ट्रेटजी से शेयर को पिक किया तो उनको भी पता है कि आज की डेट में उन्होंने कितना अच्छा खासा प्रॉफिट में बैठे हैं। बस 6 महीने भी नहीं हुआ, 4-5 महीने के अंदर ही। तो आप देख सकते हो 1600 से share price आज की डेट पे 2500 के आसपास चल रहा है, मतलब मोर देन 50% का रिटर्न दिया है विद इन 4-5 मंथ्स। तो शेयर तो आउटस्टैंडिंग है, मोनोपोली बिजनेस है, इसके ऊपर मुझे कुछ बात ही नहीं करना। अब जो सपोर्ट लेवल मैंने आपको बताया और जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल निकल कर है, देखिए ये जो रेड कलर वाला लाइन, इसको ध्यान से ऑब्जर्व करना, ये इंडिकेट करता है 20 डेज का EMA, जो कि जब सेकेंड वेव के बाद जब मार्केट फिर से बुल रन देखने को मिला, IRCTC की share price के अंदर भी हमें तेज़ी देखने को मिला, तब देखिए share price बार बार ये जो रेड कलर वाला लाइन, इसे ऑब्जर्व कीजिए, इसके ऊपर ही सपोर्ट मिला था। लास्ट टाइम जब करेक्शन हुआ था 2450 रुपये के लेवल के ऊपर जब यहाँ पे हाई टच किया था, उसके बाद देखिए जब करेक्शन हुआ था, ये जो रेड कलर वाला लाइन देखिए उसके ऊपर ही सॉलिड सपोर्ट मिला था IRCTC की शेयर को। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे अभी इसके अंदर और 1-2 दिन तेज़ी हो सकता है या कंसोलिडेट फेज भी चल सकता है, बट इसका जो सपोर्ट लेवल है देखिए रेड कलर वाला लाइन का जो नंबर के निकल के आ रहा है 2311, ये धीरे धीरे देखिए ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। तो जो लेवल्स मैंने आपको बोला 2400 का लेवल, ये लेवल के आसपास अगर आपको शेयर मिले बिना किसी वेट किए धीरे धीरे बाई ऑन डिप्स, ध्यान रखना मैं जो चीज़ बोल रहा हूँ बाई ऑन डिप्स स्ट्रेटेजी से शेयर को पिक करना लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि देखिए बुलिंजर बैंड का जो अपर बैंड का नंबर भी सेम बता रहा है और जो मिडिल बैंड का नंबर देखिए जो 20 डेज की EMA को डिटेक्ट करता है। तो फिलहाल ये अपर बैंड के आसपास ही ट्रेड कर रहा है, बट अच्छी बात यह है कि देखिए lower band and upper band धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और ये क्लियर कट संकेत है कि शेयर में अभी और ज़्यादा वॉल्यूम ऐड होना बाकी है। तो चलिए आज की डेट में कैसा कारोबार हुआ वो भी एक बार फटाफट मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद वीडियो को वाइंड अप करूंगा। और जो स्ट्रेटेजी मैंने आपको बताया ये स्ट्रेटेजी से चलते रहिए चुपचाप, कोई भी नेगेटिव बातों में मत आना। बहुत लोग बोलेगा कि ट्रेन प्राइवेट हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, मोनोपोली खत्म हो जाएगा, कुछ भी मत सुनना, चुपचाप बस आप होल्ड करते रहना लॉन्ग टर्म के लिए। देखिए कितना शानदार डिलीवरी भी देखने को मिला आज के डेट में, ऑलमोस्ट 30% के ऊपर हमें डिलीवरी देखने को मिला IRCTC की शेयर के अंदर। तो एट the end यही बोलूँगा दोस्तों, कोई भी डिसीजन या इन्वेस्टमेंट के पहले आप खुद भी एक बार अच्छे से स्टफ सब यहाँ पे स्टडी करना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।